नमस्कार, स्वागत हैं आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर शुरू करते हैं 2 नवंबर 2014 दिन शनीवार की चौखडिया मुहरत लेकिन वीडियो शुर करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपनी से सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रति दिन चौखडिया मुहरत की जानकारी प्राप करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए तो चलिए शुरू करते हैं शनीवार की चौखडिया मुहरत सुर्यदे होगा सुवे 6 बच कर 34 मिनट पर और सुरिया स्थोगा शाम के 5 बच कर 35 मिनट पर अभी जीत मूरत का समय रहेगा सुवे 11 बच कर 42 मिनट से 12 बच कर 26 मिनट तक और आहु काल का समय रहेगा सुवे 9 बच कर 19 मिनट से 10 बच कर 42 मिनट तक दिन की शुब चौगणियां इस प्रकार रहेंगी शुब चौगणियों का समय रहेगा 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 तो पर 2 बच के 50 मिनट से शाम के 4 बच के 12 मिनट तर अमरी चौगणियों के समय सही प्रकार के शुब एवं मांगलिक कारी किये जा सकते हैं राट की शुब चौगणियां इस प्रकार रहेंगे लाब चौगणियों का समय रहेगा शम के 5 बच के 35 मिनट से 7 बच के 12 मिनट तर लेकिन इस समय का लात्री भी लग रही है और का लात्री के समय किये गए शुब एवं मांगलिक कार्य फल दाई नहीं रहते इसलिए इस मौरत को त्याग नहीं उजित है शुब चौगणियों का समय रहेगा रात के 8 बच के 50 मिनट से 10 बच के 27 मिनट तर अमरी चौगणियों का समय रहेगा रात के 10 बच के 27 मिनट से 12 बच के 5 मिनट तर अमरी चौगणियों के समय सही प्रकार के शुब एवं मांगलिक कार्य किये जा सकते हैं चर चोगणियों का समय रहेगा राद के बारा बच के पांच मिनट से एक बच के बैलिस मिनट तर लाब चोगणियों का समय रहेगा तीन नवंबर की सुबह चार बच के सतावन मिनट से छे बच के बैतिस मिनट तर लेकिन इस समय कालात्री भी लग रही है और कालात्री के समय किये गए शब एवं मांगलिक कार्य फल दाई नहीं रहते इसलिए इस मुरत को त्याग नहीं उचित है तो ये थी जानकारी शनिवार के चौखडिया मुरत की मेरे वीडियो में अंद तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडि यो के साथ